स्वागत है आप सभी का, आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए करंट अफेयर की क्लास का आपको इंतजार था, तो आगाज हो चुका है एक ऐसी क्लास का जो संपूर्ण करंट अफेयर को समाहित किए हुए है। यानी कि साथियों, कुछ चुनिंदा क्वेश्चन यहाँ पर आपको कराने जा रहा हूं दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए। और दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए आप लोग देखेंगे कि कई सारे क्वेश्चंस करंट अफेयर के इस क्लास से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो साथियों, बिल्कुल कंसंट्रेशन आपको बनाए रखना है और इस क्लास को एंड तक आपको देखना है, आपको बहुत ही फायदा मिलेगा इस क्लास से। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किस राज्य में एकीकृत आयुष बोर्ड का गठन किया जाएगा? तो साथियों, कहां पर किया जाएगा, आपको ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश में एकीकृत आयुष बोर्ड का गठन किया जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों, जैसे कि उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न था, अब आपसे उत्तर प्रदेश से संबंधित दो महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भाई, किस राज्य की कैबिनेट ने 18 अटल आवासीय स्कूलों को मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश की कैबिनेट ने 18 अटल आवासीय स्कूलों को मंजूरी दी है। पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि साथियों, उत्तर प्रदेश की सरकार गोंडा में वनटांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी। कौन सी राज्य सरकार? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार, ये आपको ध्यान रखना है। इस प्रश्न में साथियों थोड़ी दिक्कत है, टाइप सही से नहीं हो पाया, लेकिन इससे संबंधित दो महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोग देखेंगे कि पूछा जाएगा दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा कहां पर बनेगा? तो लद्दाख में बनेगा। लद्दाख में पहली बार पेशेवर फुटबॉल प्रतियोगिता शुरू हुई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों, नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो यहां पर साथियों आपका राइट आंसर जो होना चाहिए वो के एन शांता के साथ जाना चाहिए। ये प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं, इनका नाम है के एन शांता। उसके बाद देखिए साथियों, हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है, कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? अगर बात करें ना तो स्विट्जरलैंड शीर्ष पर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों ये समझ लीजिए पूरे साल के सबसे चुनिंदा अति महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर हैं और जितने भी प्रश्न मैं आपको करवा रहा हूं, अगर वो सारे के सारे प्रश्न आपने देख लिए तो दिल्ली पुलिस के एग्जाम में ये क्लास आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी साथियों, ठीक है ना। चलिए, इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के अध्यक्ष की अगर बात करें तो कौन बने हैं साथियों, बताने की कोशिश कीजिए। राकेश शर्मा की आंसर की अगर बात करें तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है। उसके बाद देख लीजिए कि इंटेल इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया है, तो गोकुल सुब्रमण्यम का नाम आपको ध्यान रखना है, ये इंटेल इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं। एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस ने अमित झिंगरन को नया सीईओ नियुक्त किया। आपसे पूछा जाएगा कि एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस का नया सीईओ कौन बने हैं, तो अमित झिंगरन बने हैं। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसे 2023 शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार मिला है। तो रामानुजन पुरस्कार साथियों किसको मिला है ये आपसे पूछा जा रहा है, नाम आप लोग ध्यान रखेंगे, रुइक सियांग झांग। रुइक सियांग झांग को शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार से नवाजा गया है 2023 का। अब उसके बाद देखिए अच्छा क्वेश्चन है कि Dada Saheb Phalke life time achievement award किसको मिला है? तो वहीदा रहमान को मिला है, ये आपको ध्यान रखना है। बॉलीवुड फिल्मकार मधुर भंडारकर इनका नाम है और मधुर भंडारकर को नॉर्वे में डुओ अवार्ड से सम्मानित किया गया। भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी? अच्छा क्वेश्चन है साथियों, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो टीसीएस आपको ध्यान रखना है, भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी है। हाल ही में मोहम्मद मुइज्जू ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? यानी कि अगर बात करें साथियों मालदीव के राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो मोहम्मद मुइज्जू इनका नाम है और ये मालदीव के राष्ट्रपति बने हैं। उसके बाद देखिए अगर बात करें रिलायंस जियो ने मालदीव को high speed optical fibre cable से जोड़ने से संबंधित कार्य पूरा किया है। एशिया सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया है? तो ये भी मालदीव में ही किया गया है। हाल ही में ट्रैपडोर मकड़ी का सबसे बड़ा जीवाश्म जिसका नाम क्या है साथियों, मेगामोनोडोंटियम मैकलुस्की किसका इसका नाम है और ये किस देश में खोजा गया है, तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, ऑस्ट्रेलिया में साथियों ये खोजा गया है, इसलिए आंसर आपका बी के साथ जाएगा। उसके बाद अगर बात करें कि आईसीसी पुरुष ओडीआई रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। ऑस्ट्रेलिया अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह कराने जा रहा है। उसके बाद देखिए हाल ही में नई दिल्ली में आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह कार्यक्रम किसने शुरू किया है? पहली बात आपको ध्यान रखना है साथियों, संकल्प सप्ताह कार्यक्रम कहां पर शुरू किया गया है? नई दिल्ली में शुरू किया गया है। पहली बात आपको ध्यान रखना है। किसने शुरू किया है? तो नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है, तो ये दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। साथियों चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि साथियों दिल्ली पुलिस के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस भी मैं आपको देता रहूंगा और प्लेलिस्ट को मेंटेन कर दिया गया है। डिस्क्रिप्शन में जैसे ही आप लोग जाओगे ना तो वहां पर साथियों आप लोग देखोगे कि लगभग कुछ वीडियोस हैं जो 10-10 मिनट 12-12 मिनट की हैं, उनको डबल स्पीड में करके आप लोग एग्जाम आने से पहले अपना देख लेंगे तो बहुत हेल्पफुल रहेंगे वो वीडियो आप सभी के लिए, ठीक है ना। चलिए, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने अमेजन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम शुरू करने की घोषणा की है? तो साथियों किसने ऐसा किया है? तो जनजातीय कार्य मंत्रालय ने ऐसा किया है, ये आपको ध्यान रखना है, ये घोषणा की है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसने 45 दिवसीय स्पॉट गैंग फंडिंग विधेयक पर हस्ताक्षर किया है? तो किसने किया है साथियों, आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा।
तो साथियों किसने ऐसा किया है आप लोग ध्यान रखेंगे, जो बाइडन ने ऐसा किया है, यानी कि जो स्पॉट गैंग फंडिंग विधेयक है इस पर हस्ताक्षर जो बाइडन ने किए हैं। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूलों में त्वरित शिकायतों के समाधान के लिए एक ऐप लॉन्च किया है। तो किस राज्य सरकार ने साथियों ये काम किया है आपसे पूछा जा रहा है, आपको ध्यान रखना है दिल्ली सरकार ने ऐसा काम किया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू की है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों आपकी स्क्रीन पर, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि असम की जब हम बात करते हैं तो असम के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना जो है वो शुरू की है, इसलिए आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि असम के मुख्यमंत्री को सिंगापुर की शीर्ष फेलोशिप से सम्मानित किया गया है, बिल्कुल सही, याद रखना है आपको। असम के राज्यपाल ने सरपंच संवाद मोबाइल ऐप का अनावरण किया है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में मध्य क्षेत्रीय परिषद की चौबीसवीं बैठक कहां पर होगी, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो टिहरी के साथ जाएगा। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा राज्य पहली बार राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करेगा? तो राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी साथियों पहली बार कौन सा राज्य करेगा? तो गोवा करेगा साथियों, आपको ध्यान रखना है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहां पर हुआ है? तो गोवा में हुआ है। गोवा सरकार ने अपने सरकारी अस्पतालों में आईवीएफ ट्रीटमेंट फ्री किया है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस साथियों कब मनाया गया, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की जब हम बात करते हैं तो ये तो साथियों 11 अक्टूबर को मनाया जाता है, इसलिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद अगर साथियों बात करें कि यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है, तो 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने पद्म ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया है? तो किसने किया है साथियों, किस देश के राष्ट्रपति ने किया है, आप लोग ध्यान रखेंगे बांग्लादेश के राष्ट्रपति ने ये काम किया है, इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए भक्ति और भक्ति यहाँ पर भारत लिखा है, ठीक है, भारत और बांग्लादेश के बीच संयुक्त अभ्यास संप्रति 11 कहाँ पर शुरू हुआ है? तो मेघालय में शुरू हुआ है। बांग्लादेश ने भारत से 7 आवश्यक वस्तुओं की सुरक्षित आपूर्ति की मांग की है, तो ये भी आप लोग एक बार ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने लेक लड़की योजना को मंजूरी दी है? तो लेक लड़की योजना को साथियों मंजूरी किसने दी है, किस राज्य सरकार ने दी है? तो महाराष्ट्र ने दी है, ये आपको ध्यान रखना है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए साथियों हाल ही में आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष में भारत की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है, या आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए।
तो साथियों कितनी रहने का अनुमान लगाया है? 6.3 रहने का अनुमान लगाया है, ये आपको ध्यान रखने, आंसर आपका बी के साथ। भारत और किस देश ने रक्षा संबंधों को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है? तो किसकी साथियों बात चल रही है? भारत और इटली की बात चल रही है, ये आपको ध्यान रखना है, आंसर आपका सी के साथ। नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो इटली में आयोजित किया जाएगा। 18वीं शताब्दी की तमिल पांडुलिपियां कहाँ पर खोजी गई हैं? तो इटली में खोजी गई हैं, तो ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है। कौन सी राज्य सरकार 1100 महिला बीट कांस्टेबलों को गुलाबी स्कूटी देगी? तो कौन से राज्य सरकार की बात चल रही है साथियों? ये काम उत्तर प्रदेश के द्वारा किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार 1100 महिला बीट कांस्टेबल को गुलाबी स्कूटी देगी। उसके बाद देखिए साथियों, पहला पशु शवदाह गृह कहां पर खुलेगा? तो लखनऊ में खुलेगा। उत्तर प्रदेश में 100% ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल किया है, बिल्कुल सही। उसके बाद अगर बात करें आज की इस क्लास के अंतिम प्रश्न आपके स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है कि आई ए एम एफ आई के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो नवनीत मुनीत बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है इनका नाम। उसके बाद देख लीजिए साथियों, पेयू जीपीओ के वैश्विक सीईओ के रूप में अनिर्वाण मुखर्जी को पदोन्नत किया गया है। ग्रैपलिंग कमेटी ऑफ राजस्थान का चेयरमैन विनोद स्वामी को नियुक्त किया गया है। तो ये दोनों पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये साथियों करंट अफेयर की क्लास आपको कैसी लगी दिल्ली पुलिस एग्जाम के लिए? उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके क्लास को एक बार शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और प्लेलिस्ट साथियों तैयार कर दी गई है, डबल स्पीड में एग्जाम से पहले जाकर देख लेंगे आप लोग तो बहुत फ़ायदा आपको उससे मिलेगा। वो साथियों डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है प्लेलिस्ट का, वहां पर से जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।